तो आज हम आपको सीने विस्टा लिमिटेट पे शेर अनालिसेस बताने वाले हैं और साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए आगे बनने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा साथ ही में hit the bell icon तो सबसे पहले आपको इस company के बारे में बताते हैं कि company काम क्या करती है तो ये एक television industry से जुड़ी है मलब इनका sector है television industry जापे इनका production house है और ये बहुत सारे different kinds of serials, films और advertising films बनाते हैं दिल दोस्ते, dance है, बेहद है और भी बहुत सारे serials है जो शायद नहीं भी देखे हो आपने पर ये ये दो जो बहुत ही famous serials है उनके में नाम आपको बता रही हूँ साथ ही में star plus, z tv और sahara ऐसे बहुत सारे like channels है जहाँ पे इनके serials आते है अब यहाँ पर बात करतें company data की तो market cap है 109.42 करोड तो ये एक small cap company है जिसका industry का PE है 29.13 और company का PE यहाँ पे नहीं दिया हुआ है तो ये industry के PE मलब, I mean यहाँ पर PE क्यूं नहीं दिया हुआ है क्यूंकि ये company loss में है उस वज़े से book price भी अगर आप देखे तो 2.47 times पर आपको ये share मिल रहा है तो ये एक महेंगे price पर आपको ये share मिल रहा है और इसका beta है minus 0.21 it means कि निफ्टी के हिसाब से move on नहीं करता है लाइक बहुत बार ऐसा होता है कि निफ्टी अगर down है तो ये तो भी up है like अपने हिसाब से चलता है तो एक टाइब से ये risky stock है financial trend की बात करते है तो जैसी के आप यहाँ पर देख सकते company का जो revenue था वो आज के तारिक में कितना हो गया है revenue जो 35 करोड 31 लेक का जो था 35 करोड 67 लेक का था वो आज 2021 में अगर आप उनका revenue देखे तो 5 करोड 4 लेक्स का है अब यहाँ पर मैं आपको बता जो कि इनका revenue क्यों इतना गिर गया जैसे कि Corona का पीरर था उस टाइम लाइक उस टाइम शूटिंग वगेरा रोग दी गई थी क्योंकि बहुत सारे लोग मिल नहीं सकते थे तो इस प्रोड़क्शन हाउस 19 मंच तक 19 मन तक वह आप समझ लिए कि डेड़ साल तक यह बिना काम के रहे है और अभी भी ट्राय ओन कर रहे है कि इनको सिरियल या कोईभी चीज इनको मिलेकि यह वो कास्ट करें और उसके बाद मार्केट में लेक्याकी आरए लेकिन वो चीज इनको नहीं मिल पा रहे है और इतने मॉंस ऑल्रेडी हैं बिना काम के रहे हैं प्र और उस वज़ेसे जो कमपनी है उनको मैसिव लॉस हुए ह और जो इनके expenses है वो बहुत ज्यादा बढ़ गए है expenses obviously expenses बढ़ने वाले जब कंपनी के पास revenue नहीं होगा पर expenses तो होंगे company के company का जो depreciation है वो भी बहुत सारा हो गया है तो उस वज़े से और losses तो 2018 से चल रहा है बट फिर भी थोड़े थोड़े losses है लेक 2 करोड 44 लेक्स 1 करोड 32 लेक्स पर company के पास काम भी थे 2020 में 19 करोड 31 लेक का काम था और 3 करोड 8 लेक का loss था इन 2021 5 करोड 4 लेक का company के इतना revenue company ने किया है लेकिन loss अगर आप देखे तो 9 करोड 54 लेक का company को यहाँ पर loss हुआ है तो क्यों loss हुआ है वो मैंना आपको बता दिया है क्योंकि company के पास अभी हाल फिलाल कोई भी काम नहीं है और इतने मन से उनके पास कोई भी काम नहीं था उस वज़े से loss तो हो नहीं है shareholding pattern की बात करें तो promoter के पास है 67.61% का stake domestic investors के पास है 0.89% का stake और public के पास है 31.5% का stake तो यह overall company की shareholding pattern है अब यहाँ पर revenue statement की बात करें तो मार्च जून सेप्टेंबर like quarter quarter on quarter basis पर अगर आप देखें तो zero like revenue नहीं है company का other income इनको March 2021 में हुई थी 4 करोड की पर उस time company के expenditure 8 करोड के थे तो आप समद लीजे minus 4 करोड का company को यहाँ पर नुक्सान हुआ है जून में अगर आप देखें expense से minus 1 करोड का loss September में देखें तो minus 8 करोड का loss तो यह company का यहाँ पर revenue statement है company के पास काम नहीं है और company के expenses है और company यहाँ पर loss बुक किये जारी है अब return ratios की बात करें क्योंकि पिछले like हमने 4 साल का data देखा है तो पिछले time भी company loss में ही थी तो 2019, 2020 में भी अगर आप देखें तो return on equity minus 2.17% था minus 5.57% इसका मतलब क्या होता है company के जो equity है ठीके उस पर company कैसे काम करें और return दे रहे है पर company तो हर साल loss में ही थी तो return कहां से देगी तो company यहाँ पर minus negative में ही है और 2021 में इतना ज्यादा company नीचे आ गई कि minus 21.36% का return on equity हो गया है ROC की बात करें तो return on capital employer company के capital पर कितना return मिलता है तो minus 0.66 से minus 4.99% पर आ गया return on assets की बात करें तो minus 0.60 से minus 4.58 पर आ गया है तो company के return ratios यहाँ पर नीचे जा रहे और obviously बात company के return ratios नीचे जाएंगी company loss में है leverage की बात करें तो यह एक बात यहाँ पर अच्छी के company debt free है like company के पास debt बिलकुल भी नहीं है और interest coverage ratio यहाँ पर दिया हुआ नहीं है लेकिन overall देखे company तो अभी stable नहीं है इत लास बात करतें market price की 5 year high की बात करें तो high यह इनका 25.60 और currently 19.05 पर trade कर रहा है आज भी यह 4.75% डाउन था 0.95 रुपीस डाउन था अब ऐसे shares में मैं आपको नहीं बोलूँगी कि आप निवेश करों जिस company के पास अभी काम भी नहीं है company के expenses बहुत है तो कभी यह share और भी गिरके 10 रुपे पर आ जाए तो मैं आपको suggest नहीं करूँगे कि अगर कुछ अच्छी news आती है इस company के लिए तो हम आपको बता भी सकते हैं पर अभी हाल फिलाल ऐसे shares में निवेश करना बहुत ही risky है और मैं आपको suggest नहीं करूँगी क्योंकि मैं आपको कंपनी बता दिए कि अभी कंपनी कैसी काम कर रही है कंपनी के पास कितना काम क्या नहीं है तो उस वाज़े से मैं suggest नहीं करूँगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक और शेयर और सब्सक्राइब आप चैनल थैंक यू